नमस्कार दोस्तों, वो सभी विद्यार्थी जिनका सब्जेक्ट कोड BPSC 102 है, उनकी परीक्षाओं के लिए The Books Society की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आशा करता है The Books Society कि आप सभी के जो एग्जाम है वो बहुत अच्छे जाएंगे। देखिए, ये क्वेश्चन पेपर जो है दिसंबर 2022 का है। इसमें हम सिर्फ क्वेश्चनों को पढ़ेंगे नहीं, बल्कि उनका आंसर कैसे लिखना है और उसे डिस्क्राइब कैसे करना है, ये सारी चीज़ें हम चर्चा करेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इसके अलावा बहुत सारे बच्चों का ये कहना है कि आपने पूरे चैप्टरों की वीडियो अपलोड नहीं करी है। तो देखो, BPSC 102 और BPSC 132 90% जो चैप्टर हैं वो सेम हैं। तो BPSC 102 के चार चैप्टर तो मेरी playlist में आपको मिल जाएंगे और BPSC 132 ki playlist में आपको सारे चैप्टर मिल जाएंगे। तो BPSC 132 की जो playlist है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, आप वहाँ से ना सारे के सारे चैप्टर पढ़ लो, आपका पूरा का पूरा पेपर वैसा का वैसे ही जाएगा, क्योंकि दोनों सब्जेक्ट सेम हैं। तो BPSC 102 के लिए आप कौन सी playlist चेक करोगे, BPSC 132, जो कि मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड है और मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अब बात करते हैं क्वेश्चन पेपर की और साथ ही साथ जानते हैं इनका आंसर कैसे लिखेंगे। तो यूनिट वन और यूनिट टू यानी कि दो यूनिट में आपके क्वेश्चन पेपर होगा। टोटल आपको पाँच प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। एक यूनिट से आप दो क्वेश्चन करोगे और एक यूनिट से आप तीन क्वेश्चन करोगे। ठीक है भाई, जिस यूनिट से आपको ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, जिसमें आप ज़्यादा अच्छा लिख सकते हो उससे तीन करना, और जिससे आपको कम आते हैं उससे दो लिखना। चार सौ वर्ड्स में आपको आंसर लिखने होंगे, ठीक है, यानी कि लगभग तीन से चार पेज आप भरोगे। पहला क्वेश्चन है, भारत की संवैधानिक सभा के गठन की चर्चा kijiye। तो भारत की संवैधानिक सभा के गठन के लिए आप पहले ही चैप्टर पढ़ोगे, जहां हमारे चैप्टर का नाम था संविधान का निर्माण, इसकी वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है। अब देखो इसको शुरू कैसे करोगे, तो आप ये बताओगे, जब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इस बात पर निर्णय लिया गया कि भारत को स्वतंत्रता प्रदान करनी है, तो उसके लिए क्या हुआ, एक संविधान सभा के निर्माण की बात की गई। इसके लिए क्रिप्स मिशन सबसे पहले आया, लेकिन जो क्रिप्स मिशन की बात करें तो जो क्रिप्स मिशन है वो असफल हो गया। उसका रीज़न ये था, वो भारत को डोमिनेंट स्टेट्स का दर्जा देने की बात कर रहा था। ये बात कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने ही मना कर दी। इसके बाद क्या हुआ, कैबिनेट मिशन आया। कैबिनेट मिशन ने यह सोचा कि वो भारत के विभाजन को टाल दे, लेकिन मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन की बातों को नहीं माना, जिसके परिणामतः प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस हुआ और भारत का विभाजन हो गया। यानी कि भारत के संविधान सभा के गठन के लिए सबसे पहले आप क्रिप्स मिशन के बारे में बताओगे, फिर आप कैबिनेट मिशन के बारे में थोड़ा सा बताओगे, फिर बताओगे अंततः 9 दिसंबर 1946 को यानी कि 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई। लेकिन उससे पहले 6 दिसंबर 1946 को यानी कि 6 दिसंबर 1946 को ब्रिटिश सरकार ने ये कहा कि दो देशों की दो अलग-अलग संविधान सभा होगी, एक भारत की और एक पाकिस्तान की। तो ऐसे में जो हमारी संविधान सभा थी वो 9 दिसंबर को बैठक बुलाई गई, लेकिन इस बैठक में जितने सदस्य शामिल होने थे उतने नहीं हुए, क्योंकि देसी रियासतें थी जो थी वो इसमें शामिल नहीं हुई और पाकिस्तान के अलग होने के कारण मुस्लिम लीग के भी कई सदस्यों ने इसमें जो है बैठक में भाग नहीं लिया। तो इस प्रकार से कैबिनेट मिशन के प्रावधानों के माध्यम से संवैधानिक सभा का एक गठन किया गया, जिसमें 9 दिसंबर 1946 को इसकी पहली बैठक हुई और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को इसका अध्यक्ष बनाया गया। आगे चलकर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के जो है स्थायी अध्यक्ष बने। इसके अलावा संविधान सभा में कुछ बड़े नाम थे जिन्होंने संविधान सभा में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जैसे राजेंद्र प्रसाद, मौलाना आज़ाद, वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, गोविंद वल्लभ पंत, पट्टाभी सीतारमैया, ए के अय्यर, इसके अलावा के एम मुंशी और सबसे बड़ी बात ड्राफ्ट कमेटी के जो अध्यक्ष थे जिनका नाम था बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। तो इन सभी के जो प्रभावशाली तर्क थे उसके माध्यम से हमारे संविधान का निर्माण हुआ, लेकिन उससे पहले संविधान सभा का गठन किया गया। अब फिर हेडिंग बनाओगे संविधान सभा की प्रकृति क्या थी, तो देश के लगभग उस समय की जितनी भी नामचीन हस्तियां थीं वो इसमें शामिल थी। हर एक वर्ग का एक व्यक्ति कहीं ना कहीं संविधान सभा में शामिल था, चाहे वो आदिवासी वर्ग हो, चाहे वो दक्षिण भारतीय वर्ग हो, चाहे वो पंजाब से हो, चाहे वो उत्तर भारत से हो, हर वर्ग का व्यक्ति हमारी संविधान सभा में शामिल था। तो इस प्रकार से भारतीय संविधान सभा का जो गठन है उसके लिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का यूज़ तो नहीं हुआ, लेकिन फिर भी इसमें वो सभी प्रतिनिधि थे जिसमें जनता का अटूट विश्वास था। तो भारतीय संविधान सभा का गठन कैसे हुआ ये बता दोगे अब आप? तो भारतीय संविधान सभा के गठन में सबसे पहले क्या बताओगे? क्रिप्स मिशन के बारे में बताओगे, फिर किसके बारे में बताओगे? कैबिनेट मिशन के बारे में बताओगे, फिर संविधान सभा का चुनाव किस माध्यम से हुआ वो बताओगे, फिर संविधान सभा में किन किन लोगों का योगदान था ये बताओगे, और लास्ट में एक मूल्यांकन कर दोगे। ठीक है, पहले चैप्टर में पूरा का पूरा मैंने डिस्क्राइब कर रखा है, आपको वो वीडियो मिल जाएगी। दूसरा क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत और मौलिक अधिकारों की तुलना कीजिए। अब देखो राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं और जो मौलिक अधिकार हैं, तो मौलिक अधिकार वाले चैप्टर की तो वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है, और जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत वाली जो वीडियो है वो आपको BPSC 132 में मिल जाएगी। दोनों में सेम है, आप चाहे किताब मिला लेना। तो मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों में अंतर क्या है? तो पहला अंतर तो यही है कि मौलिक अधिकार जो है वो वाद योग्य हैं, यानी कि इनके हनन पर आप जो है न्यायालय जा सकते हो। लेकिन राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत है ये वाद योग्य नहीं है, यानी कि इनका हनन होने के बाद आप सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते। इसके अलावा मौलिक अधिकार जो हैं वो नागरिकों के लिए हैं, जबकि जो नीति निर्देशक तत्व हैं ये सरकार के लिए निर्देशात्मक हैं। ये सरकार को निर्देश देते हैं कि वो व्यक्ति के जनकल्याण के लिए कार्य करें। मौलिक अधिकारों की बात की जाएगी तो मौलिक अधिकारों को युक्तियुक्त प्रतिबंध भी लगाए गए हैं, जबकि नीति निर्देशक तत्वों का उल्लंघन करने पर व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता। नीति निर्देशक तत्व सरकार को अच्छा या बुरा कहने के मापदंड हैं, जबकि जो मौलिक अधिकार हैं ये व्यक्तिगत हैं। तो ऐसे आप मौलिक अधिकारों के बारे में और नीति निर्देशक सिद्धांतों से उसकी तुलना करोगे। तो मौलिक अधिकार तक तो मैंने चैप्टर अपलोड कर रखे हैं, और नीति निर्देशक वाला जो चैप्टर है वो आपको BPSC 132 में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसे पढ़ लेना। ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्यों पर एक लेख लिखिए। तो जब आप BPSC 132 का चैप्टर पढ़ोगे, राजकीय नीति निर्देशक तत्व और मौलिक कर्तव्य, तो उसमें पूरी तरीके से उसके बारे में बताया जाएगा कि आपातकाल के दौरान सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी के अनुशंसा पर मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान के भाग चार में जोड़ा गया और आर्टिकल 51 ए में। शुरुआत में दस मौलिक कर्तव्य थे, फिर आगे चलकर एक और इसमें जोड़ दिया गया। मौलिक कर्तव्य भी नीति निदेशक तत्वों की तरह ही हैं, इनका भी अगर जनता उल्लंघन करती है तो दंड का प्रावधान नहीं है। तो ये सारे चैप्टर आपको BPSC 132 में मिल जाएंगे, ठीक है भाई। फिर आपको टिप्पणी करनी है राज्यसभा की विशेष शक्तियां और सामूहिक जिम्मेदारी पर। टिप्पणी करने से बचना आप, क्योंकि इसमें फिर आपको ज़्यादा लिखना पड़ता है दस दस नंबर के दो क्वेश्चनों के हिसाब से। अगर आप बीस बीस नंबर के तीन क्वेश्चन हेडिंग टू हेडिंग कर सकते हो, पॉइंट टू पॉइंट बनाकर लिख सकते हो, एक अच्छा सा मूल्यांकन लिख सकते हो, तो बीस में से सोलह से अट्ठारह नंबर भी इग्नू देती है, ठीक है। और आप लपेटा माल लिखोगे तो आठ से दस नंबर भी इग्नू देती है, यानी कि लोगों के पचास नंबर भी आते हैं, लोगों के अस्सी पचासी नंबर भी आते हैं इग्नू में। अब देखो यूनिट टू की बात करते हैं, तो अगर यूनिट वन से आपने तीन क्वेश्चन कर दिए तो यूनिट टू से बस आपको दो ही क्वेश्चन करने हैं। तो संविधान की पांचवी अनुसूची के लक्षणों की व्याख्या kijiye. तो संविधान की पांचवी अनुसूची का संबंध किससे है? तो संविधान की पांचवी अनुसूची का संबंध नॉर्थ ईस्ट के स्टेट से है। इसके अलावा उन अनुसूचित क्षेत्रों से है जहां पर आदिवासी लोगों की संख्या ज़्यादा है। तो संविधान की पांचवी अनुसूची के बारे में आप बताओगे कि ये आदिवासियों के संरक्षण के लिए, वहाँ के मूल निवासियों के संरक्षण के लिए बनाई गई है, इन्हें विशेष जो है सहायता दी जा रही है। क्लियर है? इसके बारे में भी आपको BPSC 132 के चैप्टर में मिल जाएगा। इसके अलावा एक और मेरी सीरीज है BPSC 145, उसमें भी ये चैप्टर है, मैं डिस्क्रिप्शन में वो लिंक भी दे दूंगा आपको, उस लिंक से आप ये सारे चैप्टर पढ़ सकते हो। भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों की चर्चा करो। तो सबसे पहले इसमें क्या बताओगे? राष्ट्रपति के बारे में बताओगे कि राष्ट्रपति का चुनाव भारत में अप्रत्यक्ष तरीके से होता है। इसमें लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभाओं के जो है निर्वाचित सदस्य वोट डालते हैं, जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो वोट नहीं डालते हैं। राष्ट्रपति की शक्तियों की बात की जाए तो विधायी शक्तियाँ, फिर कार्यकाली शक्तियाँ, सैन्य शक्तियाँ, वित्तीय शक्तियाँ, इस प्रकार से आप हेडिंग बनाओगे और फिर उसके बारे में बताओगे, ठीक है भाई। फिर एक मूल्यांकन कर दोगे कि भारत जो है वो संसदीय व्यवस्था वाला देश है, तो ऐसे में जो राष्ट्रपति की शक्तियां हैं वो नाम मात्र हैं, वास्तविक शक्ति का प्रयोग प्रधानमंत्री करता है। स्थानीय सरकार के लक्षणों को सूचीबद्ध kijiye. तो स्थानीय स्वशासन मतलब पंचायती राज व्यवस्था। आप बताओगे आज़ादी से पहले ही महात्मा गांधी जी और अन्य लोग ये चाहते थे कि भारत में ग्राम स्वराज हो। इतना ही नहीं, ब्रिटिश शासनकाल के दौरान लॉर्ड रिपन जब हमारा वायसराय था तो उस दौरान भी ये डिसीजन लिया गया था कि स्थानीय निकाय के चुनाव होने चाहिए। लेकिन आज़ादी के बाद हमारी अर्थव्यवस्था थोड़ी डामाडोल थी, हमारा बजट इतना नहीं था कि हम पंचायतों की स्थापना कर सकें, इसलिए हमने कम्युनिटी डेवलपमेंट जो है प्रोग्राम चलाए और राजस्थान के नागौर में पहली बार पंचायत की शुरुआत की। फिर क्या हुआ, फिर समय समय पर बहुत सारी कमेटियां बनी, जैसे Ashok Mehta committee, Balwant Rai Mehta committee, Thungon committee. इन कम, इन कमेटियों की अनुशंसा के आधार पर 1992 में भारतीय संविधान में सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट किया गया और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया। ग्राम गांव के पंचायतों के लिए सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट था और शहर की नगर पालिकाओं के लिए सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट था। फिर आप बताओगे पंचायतों की जो व्यवस्था वो तीन स्तर पर की गई, पंचायतों के चुनाव की व्यवस्था की गई, महिलाओं को तैंतीस परसेंट आरक्षण दिया गया, एस सी एस टी के लिए भी आरक्षण की व्यवस्था की गई, एक वित्त आयोग की स्थापना की गई ताकि पंचायतों के लिए जो है पैसे की पैसे वैसे की दिक्कत ना हो, और उन्हें जो शक्तियाँ मिली वो राज्य सूची से मिली। फिर एक आलोचना कर देना कि वैसे तो पंचायतों को बहुत सारी शक्तियाँ हैं, लेकिन राज्य सरकार पर निर्भर हैं, ऐसे में राज्य सरकार इनकी शक्तियों का जो है वो प्रयोग उन्हें करने नहीं देती है और फंड की समस्या सबसे ज़्यादा रहती है। ठीक है भाई, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से वो चैप्टर पढ़ सकते हो। फिर वो ये दो टिप्पणी कर दो न्यायिक पुनरावलोकन पर या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पर, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में एक प्रस्ताव पेश किया था, उसे उद्देश्य प्रस्ताव कहते हैं। इस उद्देश्य प्रस्ताव में यह था कि जो भारतीय संविधान सभा का निर्माण है ये किस उद्देश्य से किया गया है, तो उसमें उन्होंने कहा कि भारत एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य होगा, भारतीय संघ में जितनी भी इकाइयाँ शामिल होंगी वो स्वतंत्र होंगी, भारत एक संप्रभु देश होगा, विश्व शांति के लिए कल्याण करेगा, अल्पसंख्यकों के अधिकारों की सुरक्षा करेगा, सभी लोगों को मौलिक अधिकार की गारंटी दी जाएगी। ये सब उद्देश्य प्रस्ताव में बातें थी। न्यायिक पुनरावलोकन में आप ये बताओगे कि सर्वोच्च न्यायालय को ये अधिकार है, ये न्यायपालिका वाले चैप्टर से है, ठीक है भाई। तो न्यायिक पुनरावलोकन में ये अधिकार है न्यायपालिका को कि वो किसी भी कानून निर्माण की विधि को जांच कर सकती है कि कानून बनाते वक्त कानून का निर्माण, कानून का पालन किया गया है या नहीं किया गया है। क्या कोई कानून संसद ऐसा तो नहीं बना रही है जिससे लोगों के मौलिक अधिकारों का हनन हो। तो न्यायिक पुनरावलोकन को लेकर कई बार संसद और न्यायपालिका में बीच में मतभेद भी रहते हैं। तो पांच ही क्वेश्चन करने हैं आपको, टिप्पणी वाले छोड़कर ही चलना वैसे तो, लेकिन अगर आपको टिप्पणी अच्छे से आती है, पॉइंट टू पॉइंट लिख सकते हो तो कर देना भाई, वो तो आपके ऊपर है कि आपको उस समय क्या आता है। तो BPSC 102 पूरा पूरा आप कहाँ से करोगे, BPSC 132 से। वैसे मैंने चार चैप्टर अपलोड कर रखे हैं, क्लियर है। बाकी चीज़ें मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूँ, आप वहाँ से चीज़ों को पढ़ो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सब्जेक्ट के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करो, टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हो आप, वहाँ से मुझसे प्रश्न पूछ सकते हो।